आज हम बनाएँगे एकदम अलग तरीके की bhindi ki sabji. आप भी रोज़ रोज़ वही पुराने तरीके से भिंडी बना के ऊब गए हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि हमने भिंडी को नया लुक और नया टेस्ट दिया है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप एक बार इस भिंडी को बना लेंगे ना तो पुरानी सारी भिंडी बनाने के तरीके आप भूल ही जाएँगे, क्योंकि ये इतना टेस्टी और इतना डिलीशियस लगता है।
हेलो फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही में प्रेस कर दीजिएगा बेल आइकन के बटन को, जिससे मेरे वीडियो की जो भी नोटिफिकेशंस आएँगी तो वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो आइए आगे देख लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने भिंडी को अच्छे से धो करके ले लिया है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि हमें यहाँ पे सॉफ्ट वाली भिंडी ही चाहिए। अगर एक आधी भिंडी आपकी टाइट होती है तो आप उसे ज़रूर से निकाल दें। इस रेसिपी में बिल्कुल भी उस भिंडी को मत ट्राई कीजिएगा, खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगी। तो बस जैसे हम लोग नॉर्मल भिंडी काटते हैं ना, आगे पीछे के पार्ट को हमने निकाल दिया है और इसको थोड़ा सा हमने दो पार्ट में ही डिवाइड किया है। तो सभी भिंडी को हमने इस तरीके से काट लिया है, ना ज़्यादा छोटा है ना ज़्यादा बड़ा है। तो यहाँ पे हम दो प्याज ले लेंगे और प्याज को हमने चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है। तो आप देखिए, तो हम इनकी पेटल्स को निकाल लेंगे। तो मैं आपको बता देती हूँ, इसी तरीके से हमें सभी पेटल्स को निकालना है। तो जो बीच का इसका पार्ट निकलेगा ना, उसको हमें अलग रखते जाना है और सिर्फ हमें पेटल्स को, जो अच्छी अच्छी पेटल्स हैं उनको हमें निकाल लेना है। तो पेटल्स हमने निकाल ली है, जो ये वाला हमारा प्याज बच गया है तो इसको हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमारी पेटल्स और भिंडी अच्छे से कट हो गई है। तो यहाँ पे हम ले लेंगे दो हरी मिर्च, इसको मिक्सी के जार में डाल लेंगे और इसी में ही हम डाल लेंगे छः सात लहसुन की कलियाँ। तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ, आपकी मर्ज़ी, आपको अच्छा लगे तो आप इसी तरीके से डालिएगा, वरना कम भी डाल सकते हैं। तो जो हमने प्याज के पेटल्स निकाले थे ना, जो प्याज बच गई थी, उसको भी हमने इसमें ग्राइंड कर लिया है। तो प्याज हमारा अच्छे से पिस गया है। प्याज, लहसुन और हरी मिर्च को हमने दरदरा ही रखा है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल फाइन नहीं करना है। तो अब चलते हैं गैस की ओर। तो मैंने पैन में तेल चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी प्याज की पेटल्स।
तो सभी पेटल्स को हम एक से दो मिनट के लिए सौते कर लेंगे। इस बात का ध्यान रखिए, पेटल्स फ्राई करते समय फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखिएगा और हमें इनको हल्का ही सुनहरा करना है। प्याज की पेटल्स डालने से सब्ज़ी में जो सोंधापन आता है ना और जो प्याज की मिठास होती है, वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगती है। तो लीजिए बातों बातों में हमारे प्याज के पेटल्स हो गए हैं बिल्कुल फ्राई। इससे ज़्यादा हम इन्हें नहीं पकाएँगे, यानी ब्राउन वगैरह हमें इन्हें बिल्कुल भी नहीं करना है। बस हल्का सा ही सौते कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो सभी पेटल्स को हम निकाल लेंगे। तो उसी तेल में हम अब डाल देंगे अपनी कटी हुई भिंडी। तो भिंडी को भी हम इस तरीके से सौते कर लेंगे, यानी फ्राई कर लेंगे। चलाते हुए इस तरीके से जब हम ये सब्ज़ी बनाते हैं ना फ्राई करके तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। नॉर्मल भिंडी से तो ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। तो बस एक दो मिनट तक हम इसे अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लिया है। अब हम अपनी भिंडी को भी निकाल लेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा तेल बच गया था, उसी में मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया है, एक दो चम्मच के करीब। तो अब हम इसमें डाल देंगे जीरा। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे हींग ऐड कर दी है, हींग बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अब यहाँ पे हम डाल देंगे हरी मिर्च, लहसुन प्याज का पेस्ट। इनको हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। तो इस तरीके से हम अच्छे से इसे भून लेंगे। तो अब हम ऐड कर देंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, या जिस क्वांटिटी में आप भिंडी बना रहे हैं उस क्वांटिटी में आप नमक को कम ज़्यादा कर लें। तो अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। और यहाँ पे हम एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है। साथ ही में इसमें डाल देंगे रेड चिली पाउडर। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के सभी मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो चलाते हुए ही हमें मसालों को भून लेना है जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। तो आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल सेपरेट हो गया है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी आपको बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगेगी। आप कहेंगे भिंडी में टमाटर कौन डालता है, लेकिन फ्रेंड्स आप इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो जिस जार में हमने पीसा था ना मसाला, उसी जार में मैंने थोड़ा सा पानी लेके इसमें डाल दिया है। तो बस इसमें एक उबाल आ जाए तब हमें इसमें भिंडी को डाल देना है। तो सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है।
और अब हम इसको कर देंगे कवर और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। तो लीजिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं तो हमारी जो भिंडी है वो अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज की पेटल्स और साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ छोटी चम्मच गरम मसाला लिया है। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसीलिए फ्राई करते समय हमने भिंडी को कम ही पकाया था क्योंकि हमें इसको ग्रेवी के साथ में पकाना था। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो बस एक से दो मिनट के लिए ही हम इनको पकाएँगे। तो लीजिए हमारी भिंडी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। देखिए लग रही है ना कितनी ज़्यादा डिलीशियस। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होती है। तो लीजिए हमारी भिंडी बन के बिल्कुल तैयार है। आप इस रेसिपी को क्या नाम देंगे, आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आपको ये bhindi ki sabji कैसी लगी, तो मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँगी। प्लीज़ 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 मुझे कमेंट्स ज़रूर किया कीजिएगा। तो फ्रेंड्स लीजिए हमारी भिंडी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही डिलीशियस ये भिंडी बनके तैयार होती है। आप इसको पूड़ी, पराठा या फिर राइस के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग डिलीशियस ये रेसिपी बनती है। तो भिंडी तो आपने हज़ारों बार बनाई होंगी, खाई भी होंगी, लेकिन इस रेसिपी को ट्राई करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि ये बहुत ही नई और बढ़िया रेसिपी बनके तैयार होती है। किसी भी छोटे मोटे फ़ंक्शन में आप भिंडी को इस तरीके से बनाएंगे तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, सब आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे, क्योंकि वही बोरिंग सी भिंडी हमारी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनने वाली है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।